अंजली और विवेक बहुत अच्छे दोस्त थे, वो दोनों एक शहर में जॉब करते थे, दोनों ने साथ ही पढ़ाई की थी, विवेक तो शहर का ही था, लेकिन अंजली अपने गाउं से शहर पढ़ाई करने गई थी, सहयोग से पढ़ाई खतम होने के बार दोनों की जॉब भी शहर में ही लग गई, अंजली के माता पिता उसकी शादी करवाना चाहते थे, इसलिए लड़का देखने के लिए उसे बार बार गाउं बुला रहे थे, एक दिन विवेक और अंजली शाम को बर्गर किंग में मिले, वहाँ पर अंजली थोड़ा उदास सी लग रही थी उसे उदास देखकर विवेक कहता है, उए तुझे क्या हो गया, तेरे चहरे पर बारा क्यों बजे हुए हैं, कुछ नहीं यार, लगता है तेरा मूड खराब है, अभी तेरा मूड ठीक कर देता हूँ, उसके बाद विवेक बर्गर ओर्डर करता है, तब अंजली कहती है, अच्छा, अभी दो ठपड़ खाने के बाद तेरा सब कुछ खाने का मन करने लगेगा, विवेक की ये बात सुनकर अंजली और विवेक हंसने लगते हैं, तब तक उनका ओर्डर भी आ जाता है, बर्गर खाते खाते अंजली विवेक को अपनी उदासी का कारण बताती है, अरे यार मैं इसलिए उदास हूँ क्योंकि मेरी आजादी अब खोने वाली है। आजादी खोने वाली है? मतलब? यार मम्मी पापा बार बार शादी के लिए दवाब दे रहे हैं। उन्होंने गाओं में मेरे लिए एक लड़का भी पसंद कर लिया है। वो चाहते हैं मैं एक बार उससे मिल लूँ। ओय होय तिरी शादी की बात चल रही है। यार बड़ी बेकार है पताया नहीं तुने लेकिन इसमें उदासी वाली क्या बात है। एक ना एक दिन तो शादी करनी ही है अभी कर ले। तु भी मम्मी पापा की भाशा बोलने लगा। कोई बात नहीं बेटा मेरा भी टाइम आएगा। उसके बाद अंजली अपने गाउं चली गई। लेकिन जाने से पहले उसने विवेक से ये वादा ले लिया था कि अगर उसकी शादी तय हो गई तो विवेक उसकी शादी से 10-15 दिन पहले ही गाउं आ जाएगा। गाउं में जो अंजली के मापिता ने उसके लिए लड़का देख रखा था अंजली को वो बहुत पसंद आया। शादी की तारीक भी तय हो गई। अंजली सबसे पहले विवेक को ये खबर देने के लिए उसे फोन करने लगी लेकिन बार बार फोन करने के बावजूद भी विवेक फोन नहीं उठा रहा था। फोन क्यों ने उठा रहा ये जरूर सो रहा होगा फुमकरन का भतीजा। मुश्किल से अभी दो मिनट भी नहीं बीते थे कि विवेक का कॉल बैक आ गया। उई तुझे तेरा पती पसंद आया की नहीं। वो मैं तुझे बाद में बताऊंगी पहले ये बता तू कहा था। कितनी देर से फोन कर रही हूं मैं तुझे सरूर सो रहा होगा। के लिए अपलाई करके वो गाओं आ जाए। विवेक तो इसी इंतजार में था। उसने ऑफिस से छुटी ली और अजली के गाओं की और ट्रेन में चल पड़ा। ट्रेन पूरी रफतार से चल रही थी और ट्रेन में एक चने वाला चने बेच रहा था। अंजली स्टेशन पर ही विवेक को लेने के लिए खड़ी थी। जैसे ही विवेक प्रेन से उतरा अंजली उसे देखकर खुश हो गई। अंजली के घर विवेक की खूब खातिरदारी हुई। अंजली ने अपने रिष्टेदारों और गाउं वालों से भी विवेक को मिलाया। विवेक पहली बार इस तरह किसी गाउं को इतनी नजदीक से देख रहा था। इसलिए उसे बहुत मज़ा आ रहा था। कभी वो अंजली के साथ खेट देखने चला जाता तो कभी गेहों की बुआई देखने लग जाता। कभी नदी से मचली पकरता तो कभी गाउं के बच्चों के साथ मज़े करता था। यार अंजली सच कहूं तो मज़ा गाउं में ही है। हरे भरे खेट, ताजी सबजियां, मीठा पानी, ताजी हवा और शहर की भागड़ और प्रदुशन से दूर तो कितनी लखी है यार। अंजली की शादी को अब कुछी समय बचा था। इसलिए शादी से पहले कि सभी रीती रिवाज शुरू हो गए थे। अंजली को जब हल्दी लगाई जाती तो विवेक उसका खूब मजाक उड़ाता था और उसकी तस्वीरे खीसता रहता था। विवेक बहुत खूश था लेकिन उसे पता नहीं था कि कुछ लोगों ने लगातार उस पर नजर बना रखी है जो किसी मौके की तलाश में है। अंजली की शादी के दो दिन पहले की बात है। विवेक का बहुत मन था कि वो गाउं की नदी में जाकर नहाए। अंजली तो शादी की रस्मों में भी जी थी। इसलिए विवेक अकेले ही नदी पर नहाने चला गया। जब वो वहां से नहा कर लौट रहा था। वाह मज़ा गया। कितना ठंडा पानी था यार। वो वापस लौट ही रहा था कि अचानक से कुछ गुंडों ने उसे पीछे से पकड़ लिया। और उसके चहरे पर एक नकाब डाल दिया। कौन? कौन है आप लोग? मेरे मुँपर कपड़ा क्यू डाल रहे है? छोड़ा मुझे। उसके बाद उन लोगों ने विवेक को एक गाड़ी में डाला और उसे लेकर जाने लगे। विवेक बहुत चिला रहा था। इसलिए उन लोगों ने इंजेक्शन लगा कर उसको बेहोश कर दिया। जब विवेक को होश आया तो उसने खुद को एक मंदिर में पाया। उसने देखा कि उसके आसपास कई सारे लोग खड़े हैं। उन लोगों को विवेक ने कई बार देखा भी था। लेकिन आज उनके हाथों में मोटे मोटे डंडे थे। विवेक चीकना चाहता था लेकिन उसके मूँ पर तो टेप लगा हुआ था। उसके कपड़े भी बदले हुए थे। और वो दूले की ड्रेस में था। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। तभी उन लोगों में से एक आदमी ने उसके मूँ पर चिपक दो नहीं तो बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ जाओगे। लेकिन हो क्या रहा है वो तो बताओ। तुम्हें देख नहीं रहा कि तुम्हारी शादी की तयारी हो रही है। अरे अंकल लगता है आप लोगों को कोई गलत फहमी हो गई है। मेरी शादी नहीं बलकि मेरी द कुलहन की ड्रेस में आती है उसका चहरा गुंगट से ढका हुआ था उसे देखकर विवेक के दिल की धड़कन बढ़ने लगी इसी बीच उसने भागने की कोशिच भी की लेकिन उसे वहां खड़े लोगों ने पकड़ लिया बेचारा विवेक बहुत परिशान हो गया गाउं उसे बहुत पसंद आ रहा था लेकिन बेचारा गाउं में आकर फस गया लाक मना करने के बाद भी उन लोगों ने विवेक की शादी उस लड़की से करवा दी उस लड़की का नाम निलान जुना था इस बीच अंजली को भी विवेक की शादी की बात पता चल गई वो भी भ जबरदस्ती मेरी शादी करवा दी मैं इस शादी को नहीं मानता ये शादी कम और गुंडा गर्दी जादा है इसके बाद अंजली ने अपने गाउं की जबरदस्ती वाली शादी के बारे में विवेक को बताया कि किस तरह इस शादी में लड़कों को जबरदस्ती पकड़ कर शादी करवा दिया जाता है और इस शादी की गाउं में सामाजिक माननेता भी है कोई इसका विरोध नहीं कर सकता उसे लड़की को अपनी दुलहन मानना ही पड़ेगा यार ये तो बहुत ही अजीब जबरदस्ती है शादी है कोई सबजी भाजी की खरीद थोड़ी है मैं क गाउं के बड़े बुजर्गों से इस बारे में बात की लेकिन किसी ने उसकी एक ना सुनी लेकिन इन सब के बीच वो बेचारी लड़की निलान जना बिना किसी कसूर के पिस रही थी वो बेचारी घूंगट के अंदर रोए जा रही थी उसे भी विवेक के साथ हुई ये यह ठीक नहीं हुआ लेकिन हमारे गाओөं का यह एक रिवाज है जो कई सालों से चला आ रहा है फिर मुझे क्यों इन सब की सजा मिल रही है सही कह रहे हैं सदियों से जो यह बेकल इंगा Ärसम चलती आघि है इसको आप क्यूं सहे था कि इन सब में बिचारी निलांजना की क्या गलती आखिरकार विवेक ने भी एक फैसला ले लिया मुझे माफ कर दीजिये निलांजना जी मैं सिर्फ अपने बारे में सोच रहा था आपके बारे में नहीं सोचा मैंने मैं जानता हूँ कि ये सब गलत हुआ है लेकिन मैं एक और गलती नहीं कर सकता मैं आपके साथ गलत नहीं करूँगा अब आप मेरी पतनी है मेरी जिम्मेदारी है कि आपको कोई दुख ना पहुँचे विवेक की बात सुन निलांजना की आँखों में आसू आ गए विवेक ने निलांजना को गले लगा लिया लेकिन उस दिन उन्होंने एक प्रण भी लिया कि उनके साथ जो हुआ वो दोबारा उस गाउं में ये किसी के साथ नहीं होने देंगे अब गाउं में जबरदस्ती की शादी की शादी नहीं होगी इसके खिलाफ वो मुहीम चलाएंगे क्योंकि शादी विवाह तो प्रेम का बंधन है सबर्दस्ती का नहीं बहुत समय पहली की बात है एक छोटी से गाउ में सुनेना अपने माता पिता और छोटी बहन त्रिशा के साथ रहती थी सुनेना के माता पिता जादा अमिर नहीं थे वो लोग जैसे तैसे अपना गुजारा चला रहे थे परन्तु फिर भी वो परिवार थोड़ी में खुश था और आपस में हसी खुशी जी रहा था परन्तु ना जाने एक दिन उनके परिवार को किसकी नजर लग जाती है सुनेना के माता पिता को एक गंभीर बिमारी हो जाती है और पैसो की कमी के कारण उनका इलाज नहीं हो पाता जिस कारण उनके मृत्यू हो जाती है सुनेना जैसे तैसे खुद को और अपनी छोटी बहन त्रिशा को संभालती है और अपने माता पिता का अंतिम संस्कार करती है क्यूंकि वो लोग गरीब थी इसलिए सुनेना के रिष्टेदार पहले ही उनसे नाता तोड़ चुके थी अप सुनेना का अपनी छोटी बहन के अलावा इस दुनिया में कोई भी नहीं था उनके जिंदगे पहले ही आसान नहीं थी अब सुनेना के माता पिता के जाने के बाद उनके जिंदगी और मुश्किल हो गई थी दीदी मुझे भूक लग रही है दो दिन हो गई है मैंने कुछ नहीं खाया मैं जानती हूं तरिशा पर घर में अन्न का एक भी दाना नहीं है और नहीं पैसे हैं जो पैसे बचे भी हुए थे वो मा पापा की अंतिम संस्कार में खतम हो गए पर तुचिंता मत कर मैं कुछ करती हूं इसके बाद सुनेना अपनी बहन तरिशा को घर पर छोड़ कर बाहर काम धुड़ने चली जाती है वो फेक्टरी में जाती है दुकान में जाती है पर नतु उसे कहीं काम नहीं मिलता फिर वो थक हार के एक घर में जाडू पोछे का काम धुड़ने जाती है और वहां की मालकिन सुनेना पर तरस खाकर उसे काम पर रख लेती है अब सुनेना एक दो घर में और काम ढूल लेती है और वो अब घर घर काम करकी अपने घर का खर्चा चलाने लगती है परन्तु उसके इतना काम करने के बाद भी पैसे कम ही पड़ जाते थी ऐसे ही एक दिन त्रिशा आखों में आसो लिये घर आती है जब सुनेना त्रिशा का ऐसा उत्रा हुआ चहरा देखती है तो वो पूछती है क्या हुआ त्रिशा तेरा मुह ऐसे उत्रा हुआ क्यूं है? सब ठीक तो है ना? किसी ने कुछ कहा क्या? दीदी मैंने तीन महिने से स्कूल के फेस नहीं भरी है इसलिए टीचर ने आज मुझे बहुर टांटा और उन्होंने ये नोटिस भी दिया है कि अगर कल के कल फेस नहीं भरी गई तो मुझे स्कोल में एंट्री नहीं मिलेगी अभी तो मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है जो पैसे थे वो घर के राशन में खतम हो गए पर तुछ चिंता मत कर मैं देखती हूँ और कुछ न कुछ कर ही लूँगी तरिशा को दिलासा देकर सुनेना अपनी मालकिन के पार चाती है और कहती है मालकिन मुझे आपके यहां काम करते हुए पांचे महीने से भी उपर हो चुका है आपको मेरा काम भी पसंद है और मेरा वियवहार भी अगर हो सके तो मेरी एक मदद कर दीजिए कैसी मदद मालकिन मुझे मेरी बहन की स्कूल की फीस भरनी है और उसके लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए क्या आप मुझे एड़वान सेलरी दे सकती है आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिएगा मैं काम करके आपके सारे पैसे चुका दूँगी हम अमीर हैं इसका मतलब यह नहीं के पैसे पेड़ पर उखते है और वैसे भी मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूं तुम लोगों को तुम लोग पैसे लेते हो और भाग जाते हो मुझे तुम जैसे लोगों पर बिल्कुल विश्वास नहीं है अब अगर काम करना है तो वो रही जाड़ू और वहां है पोचा और अगर नहीं करना तो सामने दर्वाजा है सुनेना कुछ नहीं कहती और काम पर लग जाती है फिर शाम को वो अपने मकान माली के घर जाती है अच्छा हुआ तु यहां आ गई वरना मैं तेरे पास आने वाला था आखिर तु कब मेरा किराया देने वाली है कल पूरे तीन महीने हो जाएंगे मैं बता रहा हूँ अगर मुझे कुछ दिनों में मेरा घर का किराया नहीं मिला तु तु तुझे और तेरी बहन को धक्के मार कर घर से बाहर निकाल दूँगा मालिक आप मेरी बात तो सुनिए मैं कैसे ना कैसे करके कुछ महीनों में आपका मकान का किराया चुका दूँगी पर अभी मैं यहां मदद के लिए आई हूँ मुझे तृशा की स्कूल की फीस भरनी है और उसके लिए मुझे कुछ पैसे उधार चाहिए क्या आप मुझे कुछ पैसे दे सकते हैं ची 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 इतनी बेशरम लड़की मैंने आस तक नहीं देखी पहले तो मेरे घर का किराया नहीं दिया उपर से मुझे से ही उधार मांग रही है चलि जा यहाँ से तुझे यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला और हाँ जितना जल्दी हो सके मेरा घर का खिराया चुका दे वर्णा अच्या नहीं होगा बिचारी सुनेना उधास मन से घर चली जाती है दीदी मेरी फीज का कुछ इंतिजाम हुआ क्या? नहीं त्रिशा मैंने बहुत लोगों से पैसे उधार मांगने की कोशिश की परंतु सब ने मना कर दिया तू एक बर कल स्कूल जा कर देख और अपनी टीचर को मना कर देख क्या पता वो हमारी स्थिती समझ जाएं? त्रिशा का बिलकुल भी मन नहीं था परंतु फिर भी वो अपनी बहन की बात मान कर स्कूल चली जाती है लेकिन उसके टीचर उसके साथ बहुत बुरा वहवार करती है तू फिर बिना फीज के मूँ ठाकर आ गई? तुझे कल कहा था ना कि अगर फीज नहीं लाएगी तो स्कूल भी मता आना? टीचर जी मेरी दीदी ने कहा है कि वो एक दू दिन में फिर चरूर भर देंगी तेरी बहन तीन महीने से यही बात कह रही है पर अब बहुत हो गया अब जब फीज लाना तभी स्कूल आना अब दोनों बहने मिलकर घरों में काम करने लगती है और अपने घर का खर चलाने लगती है ऐसी ही एक दिन वो अपने घर पर होती है तभी उनका मकान मालिक आ जाता है क्या हो गया मालिक हमने तो आपके तीनों महीनों का किराया चुका दिया है फिर आप ऐसा क्यों कह रहे है क्योंकि मुझे तुमसे ज़ादा किराया देने वाला परिवार मिल गया है और वो मुझे किराया भी समय पर देगा इसलिए मैं नहीं चाहता तुम लोग अब यहां रहो तो इससे पहले कि मैं तुम्हें धक्के मार कर निकालू तुम लोग खुद ही अपना बोरिया बिस्तर लेकर यहां से निकल जाओ सुनेना और बहस नहीं करना चाहती थी इसलिए वो अपनी बहन को लेकर वहां से निकल जाती है वो लोग रास्ते में इधर उधर भटक रहे होते हैं तबी तुरिशा कहती है दीदी अब तो हमारे पास घर भी नहीं है हम कहां जाएंगे क्या खाएंगे और कहां रहेंगे वो तो मैं भी नहीं जानती पर तु चिंता मत कर अगर भगवान ने हमें इस स्थिती में डाला है तो वो ही हमें इस से बाहर निकालेगा इसके बाद दोनों बहने एक छोटे से जंगल में पहुचाती है और वहां के एक घने पीड़ की छाओ में बैठ जाती है वो वहां बैठी होती है कि तभी उन्हें एक चेक सुनाई देती है कोई है? कोई है? कोई तो मेरी मदद करो? ये चेक सुनकर दोनों बहने आवाज की दिशा में जाती है तो उन्हें एक परी काटो भरी बेल से पेड़ से बंदी हुई दिखाई देती है दोनों बहने मिलकर परी को वहां से आजात करवाती है आप ठीक तो है ना इन काटो वाली बेल की वज़े से आपके पूरे शरीर से खून बह रहा है आपको मरहम पटी की जरूरत है अभी मुझे केवल मेरी जादूई चड़ी की जरूरत है पर परीजी आपके ये हालत कैसे हुई ये सब एक दुर्ष चुड़ाल ने किया है और उसी की वज़े से मेरी ये हालत हुई है परन्तु एक बर मुझे मेरी चड़ी मिल जाए फिर सब कुछ ठेक हो जाएगा लेकिन उस चड़ी को लाने में मुझे तुम्हारे मदद चाहिए होगी कैसी मदद? यहां से दूर काले घटा पहाडी के निचे दो जादूई सोने और चांदी के घर है उन में से एक घर में मेरी जादूई चड़ी रखी है अगर तुम वो छड़ी ले आओ तो मुझे पर तुम्हारा बहुत बड़ा एहसान होगा और फिर तुम जो चाहोगी मैं तुम्हें वो दे दूँगी हमें कुछ नहीं चाहिए परन्तु हाँ हम आपकी मदद जरूर करेंगे ऐसा कहकर सुनेना तुरीशा को लेकर परी की बताय हुई जगा पर पहुच जाती है वहाँ उन्हें दो जादूई सोने और चान्दी के घर दिखाई देते हैं पहले सुनेना चान्दी के घर की तरफ बढ़ने लगती है तब इस सोने के घर में से आवाज आती है लड़की तुम वहाँ क्यों जा रही हो तुम मेरे घर के अंदर आओ मैं जादूई सोने का घर हूं मैं इस चांदी के घर से कई जादा बहतर हूं और मेरे अंदर तुम्हें इस दुनिया के सबसे कीम्ती, हीरे जवाराथ, पैसा और मां के सब कुछ मिलेगा, जिसके तुम्हें जरूरत है। मैं इन सब चीजों का वादा नहीं करता, क्योंकि मेरे घर के अंदर तुम्हें केवल परी की जादूई छड़ी मिलेगी। अगर तुम्हें परी की जादूई चड़ी चाहिए, तो तुम मेरे घर के अंदर आकर ले सकती हो। सुनेना बिना देर लगाए चादी के घर में चली जाती है, जहां उसे परी की जादूई चड़ी मिल जाती है। सुनेना वो चड़ी लेकर परी के पास चाती है। ये लीजे परी जी आपकी जादूई चड़ी अब आप उस चुड़ैल का सामना बिना किसी डर के कर पाएंगी सुने ना यहाँ कोई चुड़ैल नहीं है और मुझे किसी चुड़ैल का सामना नहीं करना है मैंने तुमसे जो भी कहा था वो सब एक जूट था मैं तो केवल तुम दोनों की परिक्षा लेना चाहती थी मुझे रानी परी ने यहाँ तुम दोनों की मदद के लिए भीजा था पर तुम्हारी मदद करने से पहले मैं तुम्हारी अच्छाई की परिक्षा लेना चाहती थी इसलिए मैंने तुमसे ये सब करवाया और तुम इस परिक्षा में पास हो गई हो क्यूंकि तुम उस सोने के घर की बताई हुई चीजों के लालश में नहीं आई इसलिए अम मैं तुम्हें ये धेर सारी धन दौलत देना चाहती हूँ इससे तुम्हारी जिन्दगी बहतर हो पाईगी और तुम दोनों एक अच्छा जीवन जी पाऊगी ऐसा कहकर परी वहाँ पर धेर सारा धन प्रकट कर देती है आपका बहुत बहुत धन्यवाद परी जी आपने हमारी बहुत बड़ी साहयता की है हमें इस धन की सक्त जरूरत थी इसके बाद परी उन दोनों को आशिरवाद दे कर वहाँ से चली जाती है सुनेना और तुरिशा उन पैसों से अपने लिए एक बहुत ही अच्छा घर खरीती है और उन पैसों की मदद से अपना खुद का एक व्यापार भी शुरू कर देती है जिससे उन्हें अच्छे खासे तरक्की मिल जाती है एक दिन सुनेना के मकान मालिक को सुनेना और तुरिशा की तरक्की के बारे में पता चलता है पर अंतु उसे समझ नहीं आता कि इतनी चल्दी इन दोनों के पास ये सब कैसे आया आखिर इन दोनों के पास इतना पैसा कहां से आया कि इन्होंने इतना बड़ा वेपार शुरू कर दिया और इतना बड़ा घर ले लिया जरूर इसके पीछे कुछ राज है मुझे पता लगाना होगा ऐसा कहकर वो मकान मालिक सुनेना और तरिशा के पास चाता है और भोले पन का नाटक करता है बच्चो कैसे हो तुम? मैंने जो भी किया उसके लिए मुझे माफ कर दो मुझे बाद में बड़ा ही पस्तावा हुआ और मैंने तुम दोनों को कई जगह ढूंडा भी परन्तु तुम दोनों मुझे कही नहीं मिली वैसे तुम दोनों ठीक तो हो ना? जी हम बिल्कुल ठीक हैं इसके बाद मकान मालिक सुनेना से उर जगह का पता जान लेता है और वहीं पहुँच जाता है उसे वहां दोनों सोने और चांदी के जादूई घर दिख जाते हैं वो बिना देर लगाए सोने के घर में घुष जाता है पर अंतों वहां उसे खजाना तो नहीं मिलता लेकिन एक बहुती दुष चुडैल मिल जाती है वो चुडैल उस मकान मालिक को अपना बंदी बना लेती है और अपनी गुफा में ले जाती है और उस दुष मकान मालिक को उसकी की की सजा मिल जाती है यहां दूसरी तरफ सुनेना और त्रिशा का व्यपार और तरक्की करने लग जाता है और वो दोनों बहने लोगों की मदद करते हुई एक अच्छा जीवन जीने लग जाती है यह कहानी एक मेघा नाम की लड़की की है मेघा दिखने में बहुत खूबसूरत थी मेघा अपनी मा के साथ रायपूर नाम के गाओं में रहती थी मेघा की मा रायपूर के सबसे बड़े सेट मोती लाल के यहां काम करती थी मेघा की मा निर्मला को सेट के घर काम करते करते कई साल बीट गए थे मेगा जब दो साल की थी तब उसके पिता का देहान थो गया था मोती लाल की भी एक बेटी थी जिसका नाम रानी था रानी मेगा के उम्र की ही थी अगर निर्मला कभी काम पर नहीं जा पाती थी तो अपनी जगा अपनी बेटी मेगा को भेज देती थी इसी तरह एक सुबह मेगा मोती लाल के यहां काम करने जाती है तब ही मोती लाल की पत्नी मेगा से कहती है आज तू आईए मेगा निर्मला कहां है मालकिन मा की तब्यत ठीक नहीं थी उन्हें बहुत तेज बुखार हो रहा था इसलिए मैंने उनको दवाई देकर आराम करने के जाती है रानी पहले से ही मेगा से बहुत इर्शया करती थी रानी दिखने में मेगा की तरह खुबसूरत नहीं थी यही कारण था कि वो मेगा से बहुत चिड़ती थी मेगा को काम करता देख रानी अपने मन में सोचती है अच्छो जी तो आज ये मैडम आई है काम करने इस और हां जल्दी मुझे इसे पहन कर पार्टी में जाना है अभी कर देती हूं राणी लाओ दो मेगा राणी की ड्रेस लेकार उसे प्रेस करने लगती है तब ही मोती लालकी पत्नी मेगा को आवाज लगाती है लिए चाय बनाने किचन में चली जाती है, मौके का फाइदा उठाकर रानी अपनी ड्रेस खुद ही जला लेती है और गुस्ते में चिलाने लगती है, मा ओ मा ज़र इधर तो आना, देखो इस कल मुही ने क्या किया है, रानी का हला सुनकर रानी की मा और मेगा दोनों वहां प जाने वाली थी, पता भी है कितने महेंगे ड्रेस थी ये? अर्या, आखों की अंधी, तूने मेरे बीर्डी के कपड़े जला दिये, पता भी है तुझे कितनी महेंगे ड्रेस है? मालकीन, मैं तो प्रेस बंद करके गई थी, फिर मुझे नहीं पता ये ड्रेस कैसे जिल गई तेरे कहने का मतलब है हम सब जो आँखों से देख रही है वो जूट है माप बहुत हो गया अब आप भी मुझे नए कबड़े दिलवाओगी चाहे उसके लिए आपको इसके एक मेने के सैल रहे क्यों न काटने पड़े हम तभी वहाँ पर मोती लाला जाता है और अपनी बेटी से कहता है अरे बेटी इसमें तनक्वा काटने वाली क्या बात है दो दिन बाद तुम्हारा जनम दिन आने वाला है जनम दिन वाले दिन इसे सुबह से लेकर शाम तक काम करवाना तुम्हारा सारा पैसा वसूल हो जाएगा सारे महमानों की खातिरदारी यही करेगी आप सही कहरे है जी यही ठीक रहेगा मेगा सुना तुने दो दिन बार मेरी रानी का जनम दिन है हम बहुत बड़ी पार्टी करने वाले है पार्टी में सारे महमानों का ध्यान तू ही रखेगी और हाँ एक भी काम गलत नहीं होना चाहिए ठीक है मालकिन मैं आ जाओंगी काम खतम करके मेगा घर चली जाती है और अपनी मा को सारी बात बताती है सारी बात जान कर निर्मला कहती है बेटी रानी के बड़ी में अगर तू जाएगी तो वहाँ पर धेर सारे महमान रहेंगी ऐसे में तू इन कपड़ों में जाएगी अच्छा नहीं लगेगा उनके सामने मैं सोच रही थी कि तू कोई अच्छी सी ड्रेस पहन ले महमानों की बीच बुराने कपड़े पहनते अच्छा नहीं लगेगा तेरे सारे कपड़े किनारों से फट गए है लेकिन मा मेरे पास तो कोई ऐसी ड्रेस है ही नहीं मुझे इनी कपड़ों में जाना होगा रात हो चुकी थी और मेगा अपने आंगन में बैठी थी उसकी आँखों से आसु बह रहे थे तभी मेगा की नजर एक तितली पर जाती है जिसके पंक मकडी के जाले में फस गए थे तितली उस मकडी के जाले से खुद को चुड़ाने की कोशिश कर रही थी मेखा तिदली के पास जाती है और बहुत आराम से तिदली को उस मकडी के जाले से चुड़ा देती है मकडी के जाले से छूटने के बाद वो तिदली एक परी का रूप ले लेती है और कहती है तुम सच में बहुत अच्छी हो तुमने मेरे पंक उस मकड़ी के जाल से छुड़ा दी मेरे पंकों में बहुत दर्द हो रहा था तुमने मेरी मदद की है तो उसके मदले मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ मैंने देखा कि तुम वहां बैठी हुई रो रही थी लेकिन मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकी क्योंकि मेरे पॉंक मकडी के जाल में फसे हुए थी मुझे बताओ तुम्हारी उदासी का कारण क्या है क्योंकि मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ प्यारी परी कल मेरी मालकिन की बेटी का जनम दिन है मुझे वहाँ पर महमानों का ध्यान रखने जाना है लेकिन वहाँ जाने के लिए मेरे पास कोई अच्छे कपड़े ही नहीं है इसलिए मैं उदास हूँ अरे बस इतनी सी बात मैं अभी तुम्हारे लिए फूलों की फ्रॉक तयार करती हूँ तुम उसे पहन कर जाना तुम बहुत खुबसूरत लगोगी इतना कहकर परी जादू करती है और मेखा के सामने एक बहुत खुबसूरत फ्रॉक आ जाती है जिस पर बहुत सारे फूल लगे हुए थे जिसे देखकर मेखा बहुत खुश होती है परी ये फूलों की फ्रॉक तो बहुत खुशुरत है तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया उसके बाद वो परी वहां से गायब हो जाती है इतनी सुन्दर फ्रॉक मिलने से मेखा बहुत खुश थी मेखा ने घर के अंदर जाकर वो फ्रॉक अपनी मा को दिखाई निर्मला भी वो फ्रॉक देखकर बहुत खुश हुई मेखा ये फ्रॉक तो बहुत खुबसूरत है देखना पूरी पार्टी में मेरी बच्ची सबसे ज़्यादा खुबसूरत लगेगी अगले दिन मेखा वो खुबसूरत सी फ्रॉक पहन कर पार्टी में जाती है और सभी महमानों का ध्यान रखने लगती है पार्टी में रानी का एक दोस्त अभिशेक आया था जो बहुत ही स्मार्ट था उसने रानी को तौफ़ा दिया तब रानी बोली तुम्हारा बहुत बहुत शुक्री अभिशेक मुझे पता है तुम्हारा दिया हुआ तौफ़ा बहुत कीमती होगा तब ही अभिशेक की नजर मेखा पर जाती है और वो मेखा को देखता ही रह जाता है रानी को ये सब बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा था वो मन ही मन जल भुनकर राख हो रही थी रानी अपने दिमाग में एक घटिया सा प्लैन बनाती है अरे बिशेक जोस लोगे क्या तुम मेखा जर बिशेक के जूस लेकर आती है रानी जान बुझकर अपनी टांग अडाकर मेखा को गिरा देती है और हसने लगती है मेखा रोते हुए वहां से चली जाती है अभि शेक ने रानी को जान बुझकर पैर अडाते हुए देख लिया था इसलिए वो भी पाटी चूड़ कर जाने लगता है अरे विशेक तुम कहा जा रहे हो अभी तुम मेरे केक भी नहीं कट हुआ है मैं ऐसी जगह बिलकुल नहीं रुख सकता जहां किसी निर्दोश का अपमान हो मैं अच्छे से जानता हूँ तुमने उस लड़की को अपना पैर अडा कर जान बुश कर गिराया है आज से मेरी और तुम्हारी दोस्ती खतम ऐसा कहकर अभिशेक वहां से चला जाता है दो तीन दिन तक निर्मला और मेखा काम पर नहीं जाते एक दिन अचानक से अभिशेक अपने ममी पापा के साथ मेखा के घर जाता है और निर्मला से कहता है आंटी जी मैं मेगा को पसंद करता हूँ मैं मेगा से शादी करना चाहता हूँ इसलिए मैं ममी पापा को साथ लेकर आया हूँ हाँ बेहन जी मेरा बेटा सही कह रहा है उसने मेगा के बारे में जितना बताया था मेगा उससे भी जादा खुबसुरत है हमें मिघह बहुत पसंद है आप बस शादी की तयारयां किजिए सबकी बाते सुनकर मिघह शर्मा चाती है निर्मला बहुत खुश थी कि उसकी बेटी का संसार खुश्यों से भर गया ढूम धाम से अभिशेख और मिघह की शादी होती है मेखा की जिन्दगी एकदम से बदल गई थी अपने जीवन में अभिशेक जैसा लड़का पाकर वो बहुत खुश थी इस तरह मेखा अपने पती के साथ अपना जीवन खुशी-खुशी व्यतीत करने लगी